हेलो दोस्तों, The Ultimate Sports में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो इंडिया और इंग्लैंड का सेकंड ओडीआई हुआ, बहुत सारे रन पड़े, एकदम रनों की बरसात हो गई, पर इंग्लैंड ने बहुत ही ईजीली वो मैच जीत लिया। पर उस मैच की सेकंड ओडीआई की खास बात रही KL Rahul. KL Rahul ने शानदार सेंचुरी, सेंचुरी जड़ा, 108 रन बनाए, पर सबसे अहम था सेंचुरी बनाने के बाद उन्होंने जो एक्शन किया, ये वाला आंखें बंद करके ऐसे एक्शन किया, ये सब लोग सोच रहे हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, उन्होंने ये वाला एक्शन किसको दिखाने के लिए बनाया। तो KL rahul ने आखिरकार इसका खुलासा कर दिया है कि उन्होंने ये एक्शन क्यों बनाया। दरअसल इंडिया और इंग्लैंड का जो टी ट्वेंटी सीरीज़ था उसमें KL rahul का परफॉर्मेंस जो था बहुत ही बेकार था, बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस किया था KL rahul ने। उसके बाद उनकी बहुत ज़्यादा आलोचना हुई थी, जिसके बाद KL rahul बहुत ज़्यादा परेशान थे। KL rahul बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो गए थे आलोचना की वजह से। इत, लोग इतना प्रेशर डाल रहे थे, इतने मीम्स बन रहे थे KL rahul के ऊपर। पर दोस्तों फर्स्ट ओडीआई में, इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के पहले ओडीआई में KL rahul ने शानदार 62 रन की पारी खेली। फिर KL rahul ने एक ट्वीट किया कि उनको सब लोग बेस्ट ऑफ लक विश करें, क्योंकि उनको अभी लक की ज़रूरत है आलोचनाओं को जवाब देने के लिए। लोगों ने भरपूर लक विश किया KL rahul को और दूसरे ओडीआई में शानदार 108 रनों की पारी खेली KL rahul ने। बहुत ही बेहतरीन इंडिया की बेस्ट पारी खेली KL rahul ने उस दिन में। फिर दोस्तों सेंचुरी बनाने के बाद KL rahul ने अपने कान बंद किए और, अ, सब लोगों को इशारा किया कि वो सबको आलोचनाओं को इग्नोर कर रहे हैं। KL rahul ने ऐसा कहा कि उन्होंने किसी व्यक्ति विशेष को ये टिप, ये, अ, जो एक्शन है किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं था, वो उन लोगों के लिए था जो उनकी आलोचना कर रहे हैं। ये उन लोगों को बताने के लिए था कि मैं आलोचनाओं को इग्नोर कर रहा हूँ, मेरे कान बंद है और मैं सिर्फ खेल पे ध्यान दे रहा हूँ, अपने परफॉर्मेंस पे ध्यान दे रहा हूँ, आलोचनाओं से दूर हूँ मैं। KL rahul ने ये सफाई दी। उन्होंने कहा कोई ये ना समझे कि मैंने किसी व्यक्ति विशेष के लिए ये एक्शन किया है। तो दोस्तों आपका इसमें क्या कहना है, KL rahul के परफॉर्मेंस के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और ऐसे रोज़ के अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए The Ultimate Sports को। जय हिंद दोस्तों।